नमस्कार, मैं शिवांजलि और आप देख रहे हैं The Full Volume. आपको अनिल कपूर की वो नायक फिल्म याद है जिसमें उन्हें एक दिन का सीएम बनाया गया था? पर क्या ऐसा सच में हो सकता है? ये सुनने में कितना अजीब लगता है और ऐसा लगता है कि ये सारी चीज़ें तो हमें सिर्फ फिल्मों में ही देखने को मिलेंगी। पर आपको बता दें कि ऐसा होने जा रहा है, वो भी फिल्मों में नहीं बल्कि हकीकत में। जी हाँ, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस के शुभ अवसर पर हरिद्वार निवासी Srishti Goswami को एक दिन के लिए उत्तराखंड का सीएम बनाया जा रहा है। सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत सृष्टि को देहरादून में बाल सभा सत्र के दौरान एक दिन के लिए उत्तराखंड का सीएम बनाएंगे। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि आखिर कौन है Srishti Goswami और उनमें क्या है खास जिसके कारण उन्हें एक दिन का पदभार दिया जा रहा है। बालिका दिवस के मौके पर बाल मुख्यमंत्री की कुर्सी हरिद्वार के Srishti Goswami संभालेंगी। इस दौरान विधानसभा में बाल विधानसभा आयोजित की जाएगी जिसमें कई विभाग इसमें प्रेजेंटेशन भी देंगे। सृष्टि के सामने सभी विभागीय अधिकारी अपने विभाग के कार्यों का पाँच-पाँच मिनट का प्रेजेंटेशन देंगे। वहीं 24 जनवरी को बाल विधानसभा दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक आयोजित होगी। बाल विधानसभा में हर तीन वर्ष में बाल मुख्यमंत्री का चयन किया जाता है। इस बार बाल विधानसभा में मुख्यमंत्री Srishti Goswami को बनाया जाएगा। सृष्टि मुख्यमंत्री के पद पर होते हुए भी खुद बाल विभाग का प्रेजेंटेशन देंगी। बतौर मुख्यमंत्री सृष्टि उत्तराखंड के विकास के कामों की समीक्षा भी करेंगी और बालिका सुरक्षा और उनके उत्थान से जुड़े मुद्दों पर चर्चा भी करेंगी। अब जानते हैं कि आखिर कौन है Srishti Goswami. Srishti Goswami वर्तमान में उत्तराखंड की बाल विधानसभा की मुख्यमंत्री है। सृष्टि ग्राम दौलतपुर की निवासी है और रुड़की के बीएसएम पीजी कॉलेज से बीएससी एग्रीकल्चर में सातवें सेमेस्टर की छात्रा हैं। सृष्टि के पिता प्रवीण पुरी गांव में एक छोटी सी दुकान चलाते हैं और उनकी मां सुधा एक गृहिणी के साथ-साथ आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री भी हैं। सृष्टि हर जगह छात्रों के उत्थान के लिए काम करना चाहती हैं। वह एक सामाजिक संगठन का हिस्सा भी है जो लड़कियों को शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करता है। 2018 में सृष्टि को उत्तराखंड में बाल सभा के कानून निर्माता के रूप में चुना गया था। 2019 में वह लड़कियों के अंतर्राष्ट्रीय नेतृत्व में भाग लेने के लिए थाईलैंड भी गई थीं।
नमस्कार, मैं Srishti Goswami, जिला हरिद्वार। मैं उत्तराखंड बाल विधानसभा की मुख्यमंत्री हूँ, जिसका गठन प्लान इंडिया, राज्य बाल संरक्षण आयोग व श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम द्वारा किया गया है।
मुझे बहुत खुशी है कि मुझे एक दिन के लिए राज्य का मुख्यमंत्री बनने का अवसर बालिका दिवस पर मिला है। मैं इसके लिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी का हृदय से आभार प्रकट करती हूँ। इस दिन विभिन्न विभाग मेरे सामने अपने कार्यों का प्रस्तुतिकरण करेंगे, जिसके बाद मैं उन्हें अपने सुझाव दूंगी। खासकर बालिकाओं की सुरक्षा से जुड़े हुए सुझाव मैं उनको दूंगी। धन्यवाद।
इस बड़े कदम को उठाने के पीछे का उद्देश्य महिला सशक्तिकरण है, ताकि और भी महिलाएं इससे प्रेरित हो और वो अपनी अंदर छिपी काबिलियत को पहचानते हुए देश के विकास में अपना योगदान दे सके। किसी भी मुख्यमंत्री को अपने पद से हटने के बाद उन्हें कई सारी सुविधाओं से लैस किया जाता है, पर क्या जब सृष्टि एक दिन के मुख्यमंत्री पद से हटेंगी तो उन्हें वही सारी सुविधाओं से लाभान्वित किया जाएगा जो किसी भी मुख्यमंत्री को किया जाता है? हालांकि इससे जुड़ी खबर हमारे पास नहीं है। अगर आपके पास इससे जुड़ी कोई भी जानकारी है तो हमारे कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर करें या फिर वीडियो में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप टेक्स्ट भी कर सकते हैं। अगर आपका खबर सत्यापित हुआ तो अगले बनाए गए वीडियो में हम आपका नाम ज़रूर मेंशन करेंगे। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें The Full Volume. नमस्कार।